नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आज का हमारा टॉपिक है लाल धागे का यह चमत्कारी उपाय खोल देगा आपकी किस्मत के द्वार, जो चाहेंगे वो आप पाएंगे। कहते हैं इंसान को अपने पाप पुण्य का लेखा जोखा इसी जन्म में भुगतना पड़ता है, क्योंकि शनिदेव को न्याय का देवता माना जाता है। इसलिए इंसान के पाप कर्मों का फल व्यक्ति को साढ़े साती के दौरान मिलता है। साढ़े साती की यह अवधि कईयों के लिए बेहद कष्टकारक होती है। आर्थिक समस्याओं से लेकर स्वास्थ्य और प्रतिष्ठा हानि, हर प्रकार के व्यक्ति को अपमान और हानि का सामना करना पड़ता है। कुछ शास्त्रीय उपाय इनसे छुटकारा पाने में चमत्कारी रूप से लाभकारी होते हैं आप सभी के लिए, अगर आप अपनाते हैं तो। हम यहाँ ऐसे ही कुछ एक आसान उपाय आपको बता रहे हैं जिन्हें अपनी सामान्य दिनचर्या में रहते हुए भी आप कर सकते हैं। इनमें लाल धागे का उपाय बेहद खास है, क्योंकि यह बेहद जल्दी आपके हर तरह की मनोकामना को पूर्ण करती है। शनिवार के दिन अपनी लंबाई का मौली यानी कि पूजा में उपयोग होने वाला कच्चा सूत और आम का एक हरा पत्ता लाएं। अब इस लाल धागे को आम के पत्ते पर लपेटें। इसे हाथ में लेकर जो भी मनोकामना हो उसे मन में दोहराएं और किसी भी जल के बहते हुए स्रोत में बहा दें। शनि की साढ़े साती से जीवन में परेशानियां हों तो शनिवार के दिन पीपल के पेड़ पर जलार्पण करें और इसके नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाएं। ऐसे करते हुए पेड़ का तना छूकर उसे प्रणाम करते हुए इसकी सात परिक्रमा भी अवश्य करें। यह साढ़े साती से संबंधित जीवन की हर तरह की परेशानी खत्म करता है। इसके अलावा शनि की साढ़े साती से अगर जॉब संबंधी या आर्थिक परेशानियां हो तो शनिवार के दिन बिना नमक का भोजन करें। यह व्रत भी आपकी हर प्रकार की परेशानी खत्म कर सकता है। साथ ही इससे आपके परिवार में आर्थिक संपन्नता भी आती है। तो दोस्तों, ये थी आज की ऐसी जानकारी जिसके सहारे आप अपनी प्रॉब्लम को दूर भगा सकते हैं। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।